हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। हम continuity की बात कर रहे थे, क्लास ट्वेल्व का टॉपिक है, एक्सरसाइज 5.1 थी, उसके हमने करीब तीन चार वीडियो से पहले भी हमने भेजे हैं, बनाए हैं, जिसमें कि हमने क्वेश्चन नंबर 24-25 तक हमने डिस्कस किए थे। बाई चांस की बात है कि NCERT में एक ऐसी एक्सरसाइज मिली जिसमें 34 क्वेश्चन है, मिरेकल है, अदरवाइज तीन चार क्वेश्चन में वो समेट देते हैं पूरी एक्सरसाइज। आज हम क्वेश्चन 26 से आगे बढ़ रहे हैं। देखिए क्वेश्चन 26 क्या कह रहा है, देखिए ध्यान से। 26 क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक फंक्शन दिया है इन्होंने, f x is equal to k cos x upon pi minus two x. ये फंक्शन तब डिफाइंड है if x is not equal to pi by two, और इसकी वैल्यू थ्री है if x is equal to pi by two is continuous at x is equal to pi by two, then find the value of k। इन्होंने कहा कि भाई पाई बाई टू पे कंटिन्यूअस है, प्रूफ नहीं करना है। तो तरीका देखिए क्या बताया गया है आपको। पहले तो लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे। क्या तरीका होता है, limit x tends to pi by two minus f x. इसकी पहला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें कंसेप्ट हमने बताया है, पहला वीडियो जो आपका है, ठीक है। इसमें हम पहला वीडियो सभी में लिंक में दे देंगे, जैसे कि पहले वीडियो में कंसेप्ट आपका पूरा क्लियर हो जाए। तो is equal to f pi by two minus h, x को क्या हम रखेंगे pi by two minus h, और एच क्या है, h is very small, that is h tends to zero. कहां रखेंगे, जहां ये लेस देन हो या not equal to pi by two हो, यहां पे रखिए। तो क्या आएगा, limit h tends to zero k cos pi by two minus h upon pi minus two, ये आएगा pi by two minus h. अब h को जीरो यहां तो रख नहीं सकते, क्योंकि जीरो अगर रखेंगे तो नीचे जीरो आ जाएगा। तो पहले इसको ओपन कर दीजिएगा, limit h tends to zero k cos 90 minus theta is sine theta, तो it is sine h upon pi minus, इसको खोलेंगे तो आएगा pi plus two h, pi pi cut गया। अब साइन की limit आपको पढ़ाई गई है कि साइन में थीटा टेंड्स टू जीरो, अगर साइन थीटा अपान थीटा हो तो वैल्यू क्या होगी, वन। जो यहाँ एंगल हो same thing should be in the denominator. तो देखिए इसमें क्या करेंगे आप, limit h tends to zero k by two अलग कर दो और साइन एच अपान एच, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो ये क्या आएगा के बाई टू। तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई, के बाई टू, ठीक है। अब हम निकाले जा रहे हैं राइट हैंड limit, हम इसे निकालेंगे, आप अलग से निकालेंगे। यहाँ पाई बाई टू प्लस होगा, यहाँ पाई बाई टू प्लस होगा, यहाँ पाई बाई टू प्लस होगा, यहाँ पाई बाई टू प्लस होगा। Cos 90 plus theta minus sine theta, ठीक। और जब यहाँ प्लस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस, तो इसको खोलोगे तो यहाँ भी माइनस और यहाँ भी माइनस, तो ये माइनस फिर प्लस हो जाएगा। राइट हैंड limit की वैल्यू क्या आएगी, के बाई टू, ठीक। ये तो राइट हैंड limit आ गई। इसके बाद क्या करेंगे आप, इसके बाद उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालेंगे एफ पाई बाई टू, और पर्टिकुलर पॉइंट वैल्यू क्या दी हुई है, थ्री। क्योंकि आपसे कह रहा है कि this function is continuous, proof नहीं करना है, आप लिखेंगे कि as f x is continuous, f x is continuous at x is equal to pi by two, so f pi by two minus h will equal to f pi by two plus h is equal to f pi by two, सब बराबर होंगे। इसकी वैल्यू क्या आई है, k by two is equal to k by two is equal to three. इन किन्हीं दो को इक्वल कर दो, इसको तो इक्वल करने से के मिलेगा नहीं, इसको इक्वल कर दो तो के की वैल्यू क्या आएगी, सिक्स। तो ये क्वेश्चन आपका ट्वेंटी सिक्स हो गया, इसमें के निकला है सिक्स। अब देखिए ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें भी एक फंक्शन दिया हुआ है। देखिए इसी प्रकार से सभी क्वेश्चन एक जैसे हैं बाई चांस। इसके बाद हम बात डिफरेंशिएबिलिटी की करेंगे, ये continuity आज की वीडियो में खत्म हो जाएगी। Question number twenty seven, twenty seven एक फंक्शन दिया है f x is equal to, f x is equal to k x square if x is less or equal to two and it is three if x is greater than two is continuous at x is equal to two. two पे continuous कह रहे हैं तो टू पे continuity निकाल लो। Left hand limit, limit x tends to two minus f x, यानी f two minus h, h is what, very small, limit h tends to zero, limit h tends to zero, x को क्या रखेंगे, टू माइनस एच, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन टू से छोटा हो, यहां छोटा है यहां रखिए, तो क्या आएगा के टू माइनस एच का होल स्क्वायर, तो इसको खोलेंगे तो क्या आएगा फोर के, तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई फोर के, ठीक है। अब बात करते हैं राइट हैंड limit की। राइट हैंड limit में जब निकालेंगे तो यहाँ टू प्लस होगा, यहाँ टू प्लस होगा। अब टू प्लस यानी जहां फंक्शन टू से बड़ा हो, टू से बड़ा ये है, इसकी डायरेक्ट वैल्यू उन्होंने दे रखी है थ्री, तो यहाँ वैल्यू रखने की जरूरत ही नहीं है। राइट हैंड limit की वैल्यू क्या आ रही है, थ्री, और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जब वैल्यू निकालेंगे F three, x F two, तो एक्स को क्या रखेंगे टू, कहां, जहां फंक्शन टू के बराबर हो, यहां बराबर है, यहां रखोगे टू क्या आएगा फोर के। आपसे क्या कहा गया है कि as f x is continuous, continuous at x is equal to two, two पे कंटिन्यूअस है दिया गया है, प्रूफ नहीं करना है। So f two minus h is equal to f two plus h is equal to f two. F two minus h four k निकला है, एफ टू प्लस एच थ्री निकला है, ये फोर के निकला है, इन दोनों को इक्वल कर दो, यानी four k is equal to three, k will equal to three by four. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी एट आप अपने आप कर लेंगे क्योंकि उसमें, उसमें पाई पे आपको continuity चेक करनी है, अपने आप कर लेंगे, उसमें कोई टफ नहीं है। ट्वेंटी नाइन देखिए, है वो भी वैसे ही, लेकिन ट्वेंटी नाइन देख लीजिए। देखिए twenty ninth question number twenty nine, function दिया है f x is equal to k x plus one if x is less or equal to five और it is three x minus five if x is greater than five is continuous at x is equal to five, then find the value of k। ये फाइव पे कंटिन्यूअस है, तो देखिए लेफ्ट हैंड limit निकालिए, क्या लिखेंगे, limit x tends to five minus f x, यानी कि f five minus h, h is very small, limit h tends to zero, limit h tends to zero, x को क्या रखेंगे आप, फाइव माइनस एच, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन फाइव से छोटा हो, यहां है, यहां रखो, तो आएगा k five minus h plus one, जब limit रखो क्या आएगा, फाइव के प्लस वन, तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई, फाइव के प्लस वन। अब आइए राइट हैंड limit में, limit x tends to five plus f x, यानी आएगा f five plus h, limit h tends to zero, limit h tends to zero, x को रखो फाइव प्लस एच, जहां बड़ा है फाइव से यहां रख दो, तो आएगा three five plus h minus five. एक सेकेंड, जब यहाँ वैल्यू रखेंगे कितना आएगा, तो 15 minus five is equal to 10, तो ये आपका राइट हैंड limit की वैल्यू आ गई 10। ठीक है, अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालो तो डायरेक्ट एफ फाइव रख दो, एफ फाइव कहाँ रखोगी, जहाँ इक्वल टू है यहाँ रखोगे, तो आएगा फाइव के प्लस वन। तो आप जानते हैं as it is continuous at, uh, x is equal to 5, तो वही लैंग्वेज जो सब में लिख रहे हैं, as f x is continuous at x is equal to 5, so f five minus h is equal to 5 plus h is equal to f five. Five minus h क्या निकला है, ये फाइव के प्लस वन, फाइव ये क्या निकला है 10, वो क्या निकला है फाइव के प्लस वन। इसमें दो किसी को इक्वल कर दो, किसी को नहीं, जहाँ से के निकल सके। तो आप कहेंगे ये पहला और लास्ट वाले को इक्वल करेंगे तो निकलेगा ही नहीं वैल्यू, तो ये आ जाएगा फाइव के plus one is equal to ten, तो के will equal to nine upon five. तो ये ट्वेंटी नाइन्थ question number है। 30 में कहा गया है कि ये फंक्शन 2 और 10 दो पे कंटिन्यूअस है और आपको ए और बी की वैल्यू निकालनी है। देखिए ध्यान से, एक फंक्शन दिया है थर्टी, थर्टी क्वेश्चन देखिए जरा ध्यान से, 30 question, f x is equal to 5 if x is less or equal to 2, ax plus b if x is greater than 2 and less than 10, और it is 21 if x is greater or equal to 10। कहते हैं it is continuous at x is equal to 2 and 10। देखिए आप डायरेक्ट आप कर सकते हैं, एट आप लिखेंगे as f x is continuous at x is equal to 2। तो देखिए तो f two minus h is equal to f two plus h is equal to f two, direct कर दीजिएगा। यहां क्या लिखेंगे, limit h tends to 0, यहां लिखेंगे limit h tends to 0, वहां है ही नहीं 2। अब देखिए 2 माइनस एच कहां रखेंगे, जहां फंक्शन 2 से छोटा है वहां डायरेक्ट 5 लिखा हुआ है, तो 5 आ गया is equal to 2 plus h कहां रखेंगे, जहां फंक्शन 2 से बड़ा है यहां रख दीजिएगा, तो limit h tends to 0 आएगा ए, ये लिखेंगे 2 प्लस एच प्लस बी, और 2 कहां रखेंगे, जहां फंक्शन 2 के बराबर है, यहां बराबर है, तो ये ऑलरेडी 5 आ गया।
इसको इसके इक्वल कर दो, h को रख दो जीरो, तो आएगा two a plus five, two a plus b is equal to five. ये इक्वेशन वन आया, two a plus b is equal to five. तो यहाँ कहीं नोट कर देते हैं, ये पहला इक्वेशन आएगा। फिर आप कहेंगे as it is continuous at x is equal to ten, तो यहाँ टेन माइनस एच, यहाँ टेन प्लस एच, यहाँ टेन बराबर हो जाएगा। टेन माइनस एच जहां पर फंक्शन टेन से छोटा हो, रखते हैं वैल्यू टेन से छोटा यहां पर फंक्शन है, तो यहां हो जाएगा limit h tends to zero a ten minus h plus b, ten plus h जहां टेन से बड़ा हो, यहां ऑलरेडी वैल्यू क्या दी है ट्वेंटी वन, टेन पे वैल्यू भी ट्वेंटी वन, इसको इसके इक्वल कर दो, limit रख दो, तो ten a plus b is equal to twenty one, ये दूसरा इक्वेशन हो गया। अब दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लीजिए। तरीका आपको मालूम होगा कि solving equation one and two, हमने डायरेक्ट से लिख दिया क्योंकि b का कोफिशिएंट सेम है, तो ये इक्वेशन क्या हो गया ten a plus b is equal to twenty one, यहां क्या है two a plus b is equal to five, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस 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 से कट जाएगा, यह आएगा एट ए, इक्कीस पाँच गया सोलह, ए की वैल्यू क्या आ गई टू, ए निकल आया, ए को उठा के कहीं रख दो, putting the value of a in equation one, putting a is equal to two in equation one, जब टू यहां रखोगे तो आएगा four plus b is equal to five, b will equal to one. इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। ये थर्टी question नंबर है। अब थर्टी वन से लेकर के बताने के लिए कुछ चीजें हम आपको बताना पड़ेगा, थोड़ा सा अपने आप को एलेवेंथ क्लास में ले चलो। तो आप कहेंगे साहब एलेवेंथ तो हमने ध्यान से पढ़ा नहीं, तो फिर ले तो चलना ही पड़ेगा आपको, ये कहना पड़ेगा नहीं हम एलेवेंथ पास है। देखिए ध्यान से, एक कंपोजिट फंक्शन वहां पढ़ाया गया है, जैसे ए और बी और सी, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये इसका रिश्तेदार है, फंक्शन है, फंक्शन एफ है, ये इसका रिश्तेदार है, फंक्शन है, ये जी है, तो इसके इसके भी जो रिलेशन होता है वो आपको बताया गया जी बाइनरी एफ। इसको ध्यान से समझे, कब ये माने इसके रिश्तेदार हैं, आप यहां जाते हो, इनके रिश्ते में आप आते हो, ये यहां आते हैं, इनके रिश्ते में आते हैं, यहां आपसे मुलाकात इनसे होती है, आपकी मुलाकात इनसे होती है, तो आपका भी इनसे कोई इनको रिश्ता होगा, वही आपका बाइनरी रिलेशन होता है। इसको बाइनरी ऑपरेशन कहते हैं, जी बाइनरी एफ। पढ़ने को गौर पढ़ते हैं। तो अगर कोई फंक्शन एफ कंटिन्यूअस है, कोई फंक्शन जी कंटिन्यूअस है, तो उसका कंपोजिट रिलेशन भी कंटिन्यूअस होगा, पहली बात। दूसरी बात, अगर कोई फंक्शन एफ एक्स कंटिन्यूअस है, कोई फंक्शन जी एक्स कंटिन्यूअस है, तो f x plus g x भी कंटिन्यूअस होगा।
F x minus g x भी कॉन्टिन्यूअस होगा, f x into g x भी कॉन्टिन्यूअस होगा और f x upon g x भी कॉन्टिन्यूअस होगा, बस केवल यहाँ जी एक्स को जीरो नहीं होना चाहिए। तो ये कंपोजिट रिलेशन भी कॉन्टिन्यूअस होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। इस कॉन्सेप्ट का हम यूज आगे क्वेश्चन में करना है, इसलिए हम इसको कर रहे हैं। देखो ये जी बाइनरी एफ है, इसको लिखा जाता है जी एफ एक्स, ये एफ बाइनरी जी भी हो सकता है, एफ जी एक्स भी हो सकता है। ये हम देखेंगे कि क्वेश्चन किस प्रकार से हमसे पूछा गया है, ठीक है। इस कंसेप्ट को समझ लीजिएगा। क्वेश्चन पे आते हैं 31। देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है 31। Show that the function defined by f x बराबर cos x square is continuous. एक फंक्शन है cos x square, ये कंटिन्यूअस है, इसे शो करना, जरा समझिएगा। हमारा फंक्शन है cos x square, cos x square. अब प्रॉब्लम मैंने cos x को पढ़ा है, ठीक है, तो हमने यहां मान लिया let f x is equal to cos x, ये हम जानते हैं इज कंटिन्यूअस, ये आपका कंटिन्यूअस होता है for all x belongs to real number, ये सभी रियल नंबर पे कंटिन्यूअस होता है। जानते हैं कॉस की वैल्यू अधिकतम 1 होती है, न्यूनतम माइनस वन होती है, एक्स कुछ भी आप रखें वैल्यू आपको मिलती रहेगी। और हमने एक जी एक्स मान लिया एक्स स्क्वायर इज, ये भी कंटिन्यूअस होता है क्योंकि पॉलिनोमियल है, is continuous for all real number. अब हम गॉफ लिखें या फॉग लिखें, ये कंफ्यूजन है। देखिए क्योंकि ये चीज हमको लानी है तो हम लिखेंगे, देखो मैं गलत लिख रहा हूं, अगर मैं गॉफ एक्स लिखता हूं तो आएगा जी एफ एक्स, ये कंपोजिट रिलेशन है। जी एफ एक्स की वैल्यू क्या है, कॉस एक्स, जो जी के साथ आया है, यहां पर जी के साथ क्या आया है, एक्स आया है, जो जी के साथ आया उसका स्क्वायर आपने किया है, तो जी के साथ यहां कॉस एक्स आएगा तो इसका स्क्वायर करेंगे तो आना चाहिए cos x, cos square x, और यहां क्या दिया है कॉस एक्स स्क्वायर, यानी हमको गॉफ एक्स नहीं मानना है, यहां पर हमको क्या लेना पड़ेगा, f binary g x, fog x कह देते हैं उसको, है नहीं fog x, f g x, f, क्योंकि fog x is also continuous होता, गॉफ भी कंटिन्यूअस है, लेकिन यहां फॉग है, fog x is also continuous या will also be continuous, will मतलब आप कहेंगे अगर ये दो कॉन्टिन्यूअस हैं तो गॉफ और फॉग भी कॉन्टिन्यूअस होंगे, ये नियम होता है। विल आल्सो बी कॉन्टिन्यूअस भी होंगे। अब देखो जी एक्स क्या है, एक्स स्क्वायर, जो एफ के साथ आता है वो कॉस का एंगल होता है। एफ के साथ यहां एक्स स्क्वायर आ रहा है तो ये कॉस का एंगल होगा, ये भी कंटिन्यूअस होगा। हो गया प्रूफ, ठीक है। तो ये आपका 31 question नंबर है। ये देखना पड़ेगा कि गॉफ एक्स माने कि फॉग एक्स माने, ये आपको समझना पड़ेगा। अब 32 क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, 32 क्वेश्चन कह रहा है मॉड कॉस एक्स करना है। 32 मॉड कॉस एक्स, तो पहले हमने एक मान लिया cos x, let f x is equal to cos x, ये आप जानते हैं is continuous for all x belongs to, ये for all the values of का साइन होता है। और जी एक्स हमने मान लिया mod cos x, sorry mod x, mod x is continuous, ये भी कंटिन्यूअस होता है। अब गॉफ एक्स माने या फॉग एक्स माने, देखिए मुझे नहीं मालूम क्या माने, मैं गॉफ एक्स मान रहा हूं। तो पहले गॉफ एक्स निकालेंगे, देखिए पहले कॉज आना चाहिए फिर उसका मॉड लगेगा, तो बाद में एफ लिखेंगे। तो गॉफ एक्स लिखा हमने, तो जी और यहां क्या आ गया f x will also be continuous, ये भी कंटिन्यूअस होता है। हमने कहा कंपोजिट भी होता है, अगर जी प्लस एफ भी होता है, जी इंटू एफ भी होता है, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं continuous for all x belongs to R. G ये भी कंटिन्यूअस होगा। एफ एक्स क्या है, एफ एक्स है कॉस एक्स, जो जी के साथ आएगा उसका मॉड करना है, तो ये क्या आएगा mod cos x is also continuous. Proof हो गया। ये 32 question नंबर है। 33 देखिए, अब देखिए यहां पर मॉड पूरे में लगा है, ये ध्यान रखिएगा। 33 थोड़ा सा चेंज किया उन्होंने। 33 कह रहे हैं साइन मॉड एक्स, 33 में कह रहे हैं कि साइन मॉड एक्स करिए, तो हमने यहां पर मान लिया लेट एफ एक्स बराबर साइन एक्स, मतलब पहले साइन एक्स के बारे में बात करेंगे फिर मॉड के बारे में बात करेंगे। अगर मॉड लग जाए तो क्या होगा, तो आप जानते हैं is continuous, is continuous for all x belongs to real number, और जी एक्स हमने मान लिया mod x is continuous for all x belongs to real number. अब मैं गॉफ एक्स निकालूं या स-, या फॉग एक्स निकालूं, मुझे नहीं मालूम। पहले साइन एक्स आना चाहिए फिर मॉड लगेगा। देखिए यहां पर पहले साइन एक्स आना चाहिए फिर मॉड लगेगा, तो पहले आप यहां पर जरा मैं फॉग एक्स निकालिए, फॉग एक्स, तो एफ तो will also be continuous for all x belongs to R. तो f ये जी एक्स हो गया, f जी एक्स का मान क्या है, मॉड x, जो f के साथ आएगा वो साइन का एंगल होगा, तो यहां पर आएगा sine mod x will also be continuous. ये इस प्रकार से इसको प्रूफ कर सकते हैं। 34 क्वेश्चन मैं दो तरीके से बताऊंगा, ठीक है, एक लेंदी तरीका है, एक शॉर्ट तरीका है। क्योंकि हमारे पास एक रूल है कि अगर दो फंक्शन अलग-अलग कंटिन्यूअस हैं तो दो-, दोनों का सब्ट्रैक्शन, दोनों का प्लस, दोनों का मल्टीप्लाई, दोनों का डिवाइड सब कंटिन्यूअस होते हैं। यहां जो फंक्शन दिया है 34, जो गिवन फंक्शन है, गिवन हमने इसका नाम दे दिया कैपिटल एफ एक्स, ये है आपका mod x minus mod x plus one, ये है, ठीक है। हमने इसका कुछ नाम दे दिया कि let f x is equal to mod x, small f x. आप जानते हैं ये फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, is continuous, is continuous for all x belongs to R. Mod function हमेशा कंटिन्यूअस होता है। और हमने एक्स प्लस वन जो मॉड था ना, उसका नाम क्या दे दिया है, जी एक्स, ये भी कंटिन्यूअस होता है। तो अगर दोनों को माइनस कर दिया जाए तो so f x minus g x अगर हम करें, जिसका के नाम कैपिटल एफ एक्स आपने रखा है, will also be continuous, will also be continuous for all x belongs to R, यानी कि mod x minus mod x plus one will also be continuous. ये कोई काट नहीं सकता क्योंकि ये हमारे पास थ्योरम होती है, ये रूल होता है कि दो फंक्शन अलग-अलग कंटिन्यूअस हैं तो उनका सब्ट्रैक्शन भी कंटिन्यूअस होगा। लेकिन आप कहेंगे साहब मैं तो थोड़ा लेंदी लगाना चाहता हूं, चलो लेंदी पे आ जाओ, देखो जरा सेकंड मेथड देखिए, ये फर्स्ट मेथड लगाने का तरीका हमने बताया। अगर मैं सेकंड मेथड से इसको लगाना चाहूं, थोड़ा इसको लेंदी करना चाहूं, सेकंड मेथड, तो पहले मॉड को हटाइए, ठीक है। मॉड की डेफिनेशन क्या होती है, देखिए मॉड एक्स को आप एक्स लिखते हैं if x is greater or equal to zero, और माइनस एक्स लिखते हैं if x is less than zero. ये मॉड एक्स का लिखा हमने। और मॉड एक्स प्लस वन को आप लिखेंगे प्लस में x plus one if x plus one is greater or equal to zero, यानी x greater equal to minus one, it is minus x plus one if x plus one is less than zero, x less than minus one. ये मॉड को खोलने का तरीका होता है। यानी आपके पास जरा नंबर लाइन देखिए, ये जीरो है, ये माइनस वन है। एक बार माइनस वन से छोटी वैल्यू लेंगे, एक बार माइनस वन से बड़ी वैल्यू लेंगे, एक बार जीरो से छोटी लेंगे, एक बार जीरो से बड़ी लेंगे। तो पहला केस हम देके चल रहे हैं, फर्स्ट केस फंक्शन कैसे बनेगा, when x is less than minus one, जब x less than minus one है, इससे छोटा, जरा देखिएगा तब फंक्शन की वैल्यू क्या आएगी। देखो लेस देन माइनस वन का मतलब जीरो से छोटा तो है ही है, तो जीरो से जब छोटा है तो जीरो से छोटा है तो मॉड एक्स क्या लिखा जाएगा, माइनस एक्स, तो ये तो आ गया माइनस एक्स, ठीक है, minus less than minus one ये क्या लिखा जाएगा, माइनस एक्स प्लस वन, तो minus minus x plus one, इसको खोल दीजिए तो minus x plus x plus plus one, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई वन, यानी लेस देन माइनस वन पे फंक्शन का मान क्या होगा, वन होगा। यहां लिखते जाओ f x is equal to one होगा, कब, if x is less than minus one. तो एक तो माइनस वन आपने ले लिया, इसके पहले वैल्यू फंक्शन की निकाल ली, अब इसके इसके बीच निकालने हम जा रहे हैं। दूसरा केस हम लेके चल रहे हैं, सेकेंड केस लेके चल रहे हैं, x is greater or equal to minus one and less or equal to zero. देखिए तो एफ एक्स का मान क्या आएगा, ग्रेटर देन माइनस वन यहां पर आ गए, ग्रेटर देन माइनस वन यहां पर आ गए, तो इसको क्या लिखेंगे, एक्स प्लस मॉड को क्या लिखेंगे, ग्रेटर देन माइनस वन जीरो से छोटा, और जीरो से छोटा मॉड एक्स क्या होता है, माइनस एक्स माइनस, और मॉड एक्स प्लस वन क्या होता है, ये है आपका plus x plus one, plus x plus one. So खोल दीजिए, minus x minus x minus one minus two x minus one, function की वैल्यू क्या आ गई, minus two x minus one. कब, if x is greater or equal to minus one and less or equal to zero. ठीक, अब जीरो से बड़ा चलिए, थर्ड केस चलिए, when x is greater than zero, जब जीरो से बड़ा आप जाएंगे तो ये भी जीरो से बड़ा है, इधर जा रहे हैं हम, और ये भी जीरो से बड़ा है, तो दोनों फंक्शन पॉजिटिव लिखे जाएंगे। तो एफ एक्स की वैल्यू क्या आएगी, x minus x plus one, यानी x minus x minus one, value क्या आएगी, माइनस वन। फंक्शन का मान क्या आएगा, माइनस वन। कब, if x is greater than zero. तो अब ये फंक्शन आपको मिला, ठीक, जैसे पीछे वाले क्वेश्चन आप लगा रहे हो वैसे ये फंक्शन मिला, तो आप माइनस वन पे डिस्कस कर लेना, फिर जीरो पे डिस्कस कर लेना, तब continuity आएगी, फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। ये कर सकते हैं कि भाई माइनस वन पे हमेशा, माइनस वन से छोटी वैल्यू पे हमेशा वन वैल्यू आ रही है, तो ये तो कंटिन्यूअस होता ही होता है। इसके, इसके बीच में हमेशा ये पॉलिनोमियल आएगा, ये हमेशा कंटिन्यूअस होगा। ग्रेटर देन जीरो पे ये हमेशा कंटिन्यूअस होगा, लेकिन जब माइनस वन को बुलाएंगे, माइनस वन से छोटे को बुलाएंगे तो वन आएगा, और बड़े को बुलाएंगे तो minus two x minus one आएगा, तो वहां पर आपको continuity चेक करनी पड़ेगी। तो ये continuity चेक कर लीजिएगा। इस प्रकार से एक्सरसाइज खत्म हो गई है। Okay, thank you.